यहां से टेंजेंट का स्लोप लिख लिया है कितना, माइनस फोर अपॉन बी। इसका स्लोप और इसके स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन। क्यों? क्योंकि m one m two minus one है। कहां से दिख रहा है? इस फॉर्मेट में याद करने से क्या होगा, आपको हाइपरबोला की भी नॉर्मल की इक्वेशन डायरेक्टली याद हो जाएगी। तो मेरे ख्याल से this answer is A Agra. बिल्कुल सिंपल चिल सवाल है, एकदम चिल सवाल है। हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे। I am Amarnath Anand, Anna sir, BTech from IIT Delhi, and स्वागत है आप सभी का इस चैनल में जिसका नाम है ANNA ACADEMY Kota। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिएगा। अच्छा, तो आज हम करने वाले हैं संकल्प PYQ सीरीज में जो नेक्स्ट है that is ellipse. तो आज हालांकि मैंने सोचा तो लाइव सेशन के लिए था, but due to some work थोड़ा सा लेट हो रहा था, तो करीब करीब आधा घंटे का डिले हो रहा था, तो मैंने सोचा अब मैं इसको रिकॉर्ड करके ही आपके पास भेज सकूंगा, है ना। तो ठीक है, अभी हम थोड़ा दिन रिकॉर्डेड सेशन से ही काम चलाएंगे, राइट। चलिए देखते हैं uh, इस पर्टिकुलर सेशन को। तो फटाफट से जुड़ जाइए और देखते जाइएगा, है ना, कि किस तरीके से सवालों को करना है। आ, पहला सवाल, ठीक है ना, तो मैं थोड़ा सा समय दे देता हूं, आप इसको देख लीजिए एक बार, और इनकेस आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लीजिए और आगे बढ़ते हैं। The question is the tangents on this ellipse at the point one comma two and a comma b, है ना, दो पॉइंट्स पे बोल रहे हैं ना, टेंजेंट की बात बोल रहे हैं। तो the tangents at the point one comma two and a comma b are perpendicular to each other, मतलब इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे जो टेंजेंट्स है वो आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। दोनों पॉइंट मुझे लगता है कि यार इसके ऊपर ही है ना, चार प्लस चार आठ, और ए बी इस पे लाई करेगा, है ना। और हम लोग बोल सकते हैं, चलिए देखते हैं कि इस पे इस पे जब टेंजेंट लिखते हैं ना, तो एक्स स्क्वायर की जगह क्या लिखते हैं, एक्स एक्स वन, वाई स्क्वायर की जगह क्या लिखेंगे, वाई वाई वन, यही रहेगा। और इसे एक टू काट सकते हैं आप, तो two x plus y equal to four, यानी इसका जो स्लोप है दोस्त वो स्लोप है, मुझे लगता है देखना कितने के बराबर है इसका slope, minus two, minus two है ना। आ, दूसरे वाले का जब स्लोप देखेंगे, है ना, तो यार नहीं कि हम दूसरे वाले ए कॉमा बी पे टेंजेंट लिख लेते हैं, तो मेरे को लगता है ए कॉमा बी पे टेंजेंट लिखेगा तो फोर एक्स इंटू ए, ऐसा कुछ, एक्स एक्स वन है ना, एक्स एक्स वन, फिर y y one and that is equal to eight, ऐसा कुछ आएगा, है ना। इसका स्लोप कितना आएगा, तो मुझे लग रहा है बच्चों इसका स्लोप आएगा minus four a upon b, yes और no, negative of coefficient of x upon coefficient of y इसका स्लोप रहेगा। और यहां से इसका स्लोप कितना आ रहा है, माइनस टू, नहीं नहीं, तो यानी हम लोग बोले परपेंडिकुलर है, तो this into minus two है ना, this into minus two, दोनों के स्लोप का product should be minus one है ना, should be minus one. यानी यहां से b की वैल्यू मेरे ख्याल से कितनी आ रही है, minus eight a, if I am not wrong, है ना। b की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस एट ए। तो फिर से एक बार देख लीजिए, एक्स एक्स वन लगाया है, x into one, y y one किया है, एक टू को काटा है, cut cut, two x plus y equal to four, slope आ गया है माइनस टू, इधर से ए कॉमा बी पे टेंजेंट लिख दिया है तो four x a plus y b equal to eight, है ना। यहां से टेंजेंट का स्लोप लिख लिया है कितना, माइनस फोर ए अपॉन बी, और इसका स्लोप और इसके स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन। क्यों? क्योंकि m one m two minus one है। कहां से दिख रहा है भाई, यहां परपेंडिकुलर लिखा हुआ है, लिखा हुआ है तो उसको मानना ही पड़ेगा। यानी m one m two equal to minus one करने से एक रिश्ता आ गया है, b इक्वल टू कितना आ गया है, माइनस एट ए। अब मैं b equal to minus eight a तो मुझे पता चल गया, अब ए बी ए स्क्वायर निकालना है, तो मैं क्या कह रहा हूं ना कि ए कॉमा बी इसको लाई भी करेगा। अच्छा तो चलिए ए कॉमा बी इस पे लाई करा देते हैं, तो four a square plus b square equal to eight, और फोर ए स्क्वायर के बाद बी स्क्वायर लिखिए, तो बी स्क्वायर लिखिएगा तो मुझे लगता है कि अठी अठी चौसठ ए स्क्वायर है ना, that is equal to eight, यानी कि sixty eight a square is eight है ना। तो सीधा सीधा दिख रहा है, नो रॉन्ग। तो हम लोग क्या कि सीधा सीधा दिख रहे हैं कि a square is going to be eight upon sixty eight है ना, थोड़ा जल्दी हो जाता नहीं तो उससे। हाँ चलिए कोई बात नहीं, तो चार दूनी आठ और ये मेरे ख्याल से सेवनटीन टाइम्स, तो शायद टू अपॉन सेवनटीन दिख रहा है, ऑप्शन बी। तो मेरे ख्याल से इजी क्वेश्चन था, है ना, बॉम्बे। यस, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल कहता है कि normal to this ellipse at a point P on it is parallel to this. तो इसमें नॉर्मल की इक्वेशन अच्छे से याद होनी चाहिए। अगर नॉर्मल की इक्वेशन आपने याद नहीं की है तो भैया कर लीजिएगा, क्योंकि नॉर्मल की इक्वेशन आती है a square x upon x one. क्या होती है नॉर्मल की equation? A square x upon x one minus b square y upon y one, and that is equal to a square minus b square in case of ellipse. यही अगर हाइपरबोला में बदल जाता तो बच्चों यहाँ माइनस बी स्क्वायर रखते हैं तो यहाँ प्लस हो जाता और यहाँ भी क्या हो जाता प्लस। तो इस फॉर्मेट में याद कर लीजिए, इस फॉर्मेट में याद करने से क्या होगा, आपको हाइपरबोला की भी नॉर्मल की इक्वेशन डायरेक्टली याद हो जाएगी। अब हम लोग बात बढ़ते हैं आगे, तो इस इक्वेशन को थोड़ा लिख रहे हैं, है ना, बारह से डिवाइड करें, बारह से डिवाइड, बारह से डिवाइड करें तो एक्स स्क्वायर अपॉन चार प्लस वाई स्क्वायर अपॉन तीन इक्वल टू वन, ये हो गया। ए स्क्वायर बी स्क्वायर बिल्कुल फोर और थ्री आ चुका है ना। अब बोल रहे हैं क्या कि नीट जो भी है बढ़ रहे इधर देखते हैं, तो हम लोग इसको लिखेंगे तो ए स्क्वायर मतलब four x upon x one minus three y upon y one equal to a square minus b square, four minus three कितना आ जाएगा वन। ये नॉर्मल की इक्वेशन नॉर्मली आ चुकी है। और बोला है क्या कि this is parallel to this, यानी कि इसका स्लोप कितना है बच्चों, minus two minus two minus two minus two minus two. और यहां से स्लोप निकालो तो negative of coefficient of x upon coefficient of y लिखोगे तो मुझे लग रहा है कि थ्री और वाई वन ऊपर जाएगा, है ना, with a minus sign minus sign, है ना, तो मेरे ख्याल से ठीक ही है, ये सही है ना भाई, नहीं यहाँ प्लस हो जाएगा, सॉरी यहाँ प्लस हो जाएगा, है ना। तो हम लोगों ने क्या कि यहां से मेरे ख्याल से दो दूनी चार और two y one equal to minus three x one आ रहा है। अच्छा सर, अब तो बेटा ये एक्स वन वाई वन इस पर लाई भी तो कर रहा है ना, तो अगर एक्स वन वाई वन इस पर लाई भी कर रहा है तो three x one square plus four y one square and that is equal to, that is equal to बारह, है ना, ऐसा कुछ। तो अगर मैं यहाँ पे देखना, अगर रखता हूँ टू वाई वन को इसमें रखता हूँ स्क्वायर करके, तो four y one square is equal to nine x one square, yes और नो, आप सोचो। अब इसको उठा के अगर इसमें रखते हैं तो three x one square plus nine x one square is equal to twelve. तो मुझे लग रहा है यार twelve x one square is twelve, तो x one square is one, तो एक्स वन की एक तो वैल्यू आएगी वन और माइनस वन। एक्स वन की वैल्यू अगर वन और माइनस वन आई तो यहां से देखिएगा वाई वन की वैल्यूज बचो, तो इस केस में वाई वन की वैल्यू बतलाओ माइनस थ्री बाई टू, और जब माइनस वन लोगे एक्स वन की वैल्यू तो ये कितनी आ जाएगी थ्री बाई टू, ठीक है, ठीक है। यानी हम लोग जो बोल रहे थे ना कि एट ए पॉइंट पी, तो पी के अभी मेरे को दो कोऑर्डिनेट आ रहे हैं ना, एक तो आ रहा है one comma minus three by two और दूसरा क्या आ रहा है minus one comma three by two. अब क्या बोल रहा है, इसके आगे भी एक कहानी बोल रहा है, and the tangent to the ellipse at P passes through Q. तो यानी कि हमें अब देखना पड़ेगा कि P पे जो टेंजेंट है, तो P का टेंजेंट लिखिए ना, P का टेंजेंट कैसे लिख सकते हैं, x x one. तो देखना x1 यहाँ वन है, है ना, पहले वाले पॉइंट पे लिख रहे हैं tangent, x x one upon four plus y y one, तो y y one में माइनस थ्री बाई टू और अपॉन कितना आएगा three, and that is equal to one, तो थ्री कट गया। क्या ये फोर कॉमा फोर से पास कर रहा है, let me see, let me see, four comma four रखेंगे तो यहाँ वन हो जाएगा, है ना, और यहाँ क्या बन जाएगा माइनस, है ना, माइनस, और फोर अपॉन टू is to, तो मुझे लग रहा है कि इस पे तो नहीं कर रहा है ना, तो ये सही है, ये सही है। Minus one comma three by two देखो, तो माइनस वन रखोगे बच्चों तो आ, एक्स की वैल्यू माइनस वन रखोगे, ये कुछ गड़बड़ा गया लगता है मेरे ख्याल से, है ना, ये थोड़ा सा मैंने ज्यादा जल्दी निकाल दिया। एक्स इक्वल टू वन रखोगे तो वन बाई फोर और minus three by two, sorry इस पे लिख रहे हैं ना यार, फोर कॉमा फोर से पास कराना, सॉरी, तो ये वाली चीज आ गई। दूसरे पे टेंजेंट लिखोगे तो माइनस एक्स बाई फोर और plus y into three by two upon three equal to one. तो लेट्स सी कि ये फोर कॉमा फोर से पास कर रहा है कि नहीं। फोर रखोगे तो ये माइनस वन और फोर रखोगे तो टू, तो दैट इज वन। तो यानी हम लोग बोल सकते हैं ये पॉइंट नहीं है, क्योंकि बोल रहा है ना कि दैट पी पासेस थ्रू, अच्छा नहीं नहीं यही है <laughs> सॉरी यही है। तो हम लोग बोले कि पासेस थ्रू फोर कॉमा फोर बोल रहे हैं ना, तो यही है, मुझे लगा डज नॉट पासेस लिखा हुआ है। तो बोला कि and the tangent to the ellipse at P passes through Q four comma four, तो यहां वाला जो टेंजेंट था ना वो फोर कॉमा फोर से पास किया, बट यहां वाला टेंजेंट फोर कॉमा फोर से पास नहीं किया। तो ये हो गया गाइस पी, है ना गाइस, गाइस पी हो गया। और क्यू क्या दिया हुआ है गाइस, फोर कॉमा फोर। तो गाइस पी क्यू निकालना है, तो पी क्यू निकाल लेते हैं, है ना, पी क्यू निकाल लेते हैं। डिस्टेंस फॉर्मूला है ना, स्केल से नहीं, स्केल से नहीं। तो फोर माइनस माइनस वन कितना हो जाएगा फाइव, फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, plus four minus three by two, थोड़ा सा निकाल लीजिएगा, आठ में से तीन गया पांच, पांच बटा दो मतलब पच्चीस बटा चार। तो मुझे लग रहा है रूट अंडर एक सौ पच्चीस बटा चार, तो मुझे लग रहा है five root five by two, है ना। आप ध्यान रखिएगा अगर दूसरा पॉइंट लीजिएगा, लीजिएगा तो उससे रिलेटेड ही मुझे लगता है कोई ना कोई ऑप्शन जरूर होगा, है ना, तभी ये इस तरीके से दिया हुआ है।
तो मेरे ख्याल से इसका आंसर आ चुका है दोस्त डी दिल्ली, डी दिल्ली। आगे बढ़े, यस दिल्ली। अगले सवाल पे हम चलते हैं। If the distance between the foci of an ellipse, याद है मुझे टू ए, आपको, आपको याद है बताइएगा लिख के, टू ए सिक्स है ना, टू ए सिक्स याद है लिख के बताइएगा। And the distance between its directrices, तो डायरेक्ट्रिसेस के बीच का डिस्टेंस क्या होता है टू ए अपॉन ई, ये बारह दिया हुआ है। Length of the latus rectum, this is two B square by A, this is two B square by, तो length of the latus rectum का फॉर्मूला बिल्कुल आपको याद रहना चाहिए, याद हो तो जरूर बतलाइएगा, two B square upon A. तो मुझे लग रहा है कि यार ए और बी निकाल लेंगे काम हो जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो पहले तो इसको काट देते हैं ना, टू को काटे पूरा काटे, देख लीजिएगा, है ना। तो A into A by B दोनों साइड मल्टीप्लाई करें, इक्वल टू अट्ठारह, छह तीन अठारह, ई से ई कटा, ए स्क्वायर अठारह, है ना, ए स्क्वायर कितना आ गया अठारह। कोई बोले अब सर ई भी निकाल सकते हैं, कैसे, आ, इसको डिवाइड कर लीजिए, तो ए ई और नीचे ए और ऊपर E, and this is three by six, तो ए से ए कटा, तीन दूनी छह कटा, तो ई स्क्वायर हो गया। बी स्क्वायर कितना निकलेगा, है ना, B square, B square is A square यानी कि अठारह, Ellipse है ना, हाँ, तो one minus E square that is one minus R, तो मुझे लग रहा है नौ, नौ नहीं नौ, तो नौ आ गया। तो यानी कि length of the latus rectum is two B square that is two times nine upon A, A कितना हो गया बच्चों, थ्री रूट टू, तो मुझे लग रहा है ये थ्री रूट टू ही आ रहा है, अट्ठारह upon three root two, C option है ना, सी कैलकाटा, सी कैलकाटा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, सी, यस आंसर है सी। अगले सवाल पे चलते हैं गाइस, है ना। If the coordinates of the two points A B दिया हुआ है respectively and P is any point on the conic, इस कोनिक के ऊपर कोई पॉइंट पी है, then P A plus P B, है ना, P A plus P B. पहले इस Ellipse को लिखते हैं, एक सौ चौवालीस से डिवाइड कीजिएगा, नौ एकम नौ और पांच नौ सोलह, सोलह नौ एक सौ चौवालीस और इधर वाई स्क्वायर बाई नाइन। <laughs> इसका फोकस ही बेटा ये है, ये है। फोकस कैसे आता है, A square minus B square का स्क्वायर रूट, तो मेरे ख्याल से ये फोकस ही हो गया। तो ये तो मुझे लगता है बेसिक क्वेश्चन हो गया, basic question, basic question, not acidic question, it is the basic question. Basic question, खट खट खट, ये देखेगा, ये इधर ये इधर, तो इसका जब फोकस निकालोगे तो ये A square minus B square का स्क्वायर रूट, तो एक root seven comma zero focus आएगा, दूसरा आएगा minus root seven comma zero. आपको बोले पी पॉइंट इस पे सर, बिल्कुल रहना चाहिए, बढ़िया मस्त। तो अगर कोई पूछे दिस प्लस दिस, तो अरे पढ़ा है सर, पढ़ा है तो बिल्कुल लिख के बतलाइएगा अगर पढ़ा है तो, है ना। P A plus P B is two A, है ना, P A plus P B is two A, two A मतलब इसका ए आएगा फोर, तो two A is going to be eight. तो मुझे लग रहा है आगरा पहुँचते हैं, मतलब आंसर है। तो मेरे ख्याल से this answer is A Agra, बिल्कुल सिंपल चिल सवाल है, एकदम चिल सवाल है। Yes answer is A Agra. अगले सवाल पे चलते हैं, अगले सवाल पे फटाफट से आ जाइए। Let y equal to m x, अरे भूल गया था मैं, आप लोग लिख लीजिए पहले, है ना, देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लेट, uh, मैं एक बार, खैर अब तो कर लिया होगा आपने। <laughs> Let y equal to m x और and the ellipse this intersect at a point P, तो इस Ellipse को लिखें, X square upon half plus y square equal to one, मतलब ये है वर्टिकल Ellipse. कैसा Ellipse है भैया? वर्टिकल, ऐसा सर वर्टिकल समझते हैं ना, तो ये है वर्टिकल Ellipse, वर्टिकल Ellipse देख लीजिएगा भाई, ठीक है भाई। तो ये वर्टिकल Ellipse आ गया है ना, वर्टिकल Ellipse आ गया, आ गया, आ गया, ठीक है ना, वर्टिकल Ellipse आ गया है ना। इसका जो पॉइंट आएगा मुझे लग रहा है वन बाई, जरूरत पड़ेगी नहीं पड़ेगी मुझे नहीं पता, बट ये पॉइंट्स आएंगे कुल मिला के, मिला के कुल आएंगे ये points zero comma one and zero comma minus one. सही चल रहा है, बिल्कुल सही चल रहा है, स्मूथ चल रहा है। आ, तो कोई लाइन है जो y equal to m x वाली इससे इंटरसेक्ट कर रही है ना, बना दो इंटरसेक्ट कर दो। और अब क्या कह रहा है कि एट ए पॉइंट P है ना, इस पॉइंट का नामांकन हो गया भैया, P हो गया इसका अपना नाम है ना। अब बोला क्या कि in the first quadrant if the normal to this ellipse at P meet the coordinate axis this point, तो हमने कि यहाँ का जो नॉर्मल है ना, नॉर्मल सी बात बोल रहे हैं ना, नॉर्मल है, यहाँ का जो नॉर्मल है वो किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है माइनस वन बाई जो भी है यहाँ पे minus one upon three root two comma zero पे इंटरसेक्ट कर रहा है ना, ऐसा कुछ बोल रहा है। और इसको जीरो कॉमा बीटा पे, तो बीटा की वैल्यू पूछ रहा है, ये तो मेरे ख्याल से सवाल है, है ना। तो बीटा की वैल्यू बतलानी है आपको, क्या वैल्यू वैल्यू बतलानी है बीटा की, तो मुझे लगता है नॉर्मल लिखना पड़ेगा। तो नॉर्मल अगर हम इस Ellipse का लिख रहे हैं तो क्या होगा, a square x upon x one minus, है ना, Ellipse है तो b square that is one y upon y one equal to a square minus b square, मतलब माइनस हाफ आ जाएगा, है ना, ऐसा कुछ आ जाएगा माइनस हाफ। तो अगर मैं बोलता हूं कि ये वाला पॉइंट है minus one by root two comma zero, तो ये तो भाई कौन सा पॉइंट हो जाएगा, है ना, सॉरी नहीं नहीं ये वाला पॉइंट माइनस जो भी है, तो ये कैसे निकलेगा, इसका y zero कर लीजिए, y zero कीजिएगा तो मुझे लग रहा है x, सॉरी कहां पे काट रहा है, ये इस पॉइंट से पास कर रहा है नॉर्मल, तो इससे पास कराई ना, तो half into minus one by three root two upon x one, y zero हो गया इक्वल टू माइनस हाफ। तो मुझे लग रहा है यार माइनस से माइनस कटा, टू से टू कटा, तो एक्स वन की वैल्यू ही आ गई बच्चों one by three root two, अगर सब कुछ सही चल रहा है तो, अगर सब कुछ सही चल रहा है तो एक्स वन की वैल्यू अगर one by three root two आ गई भाई, है ना, तो ये पॉइंट कैसे निकलेगा, ये तो मुझे लग रहा है कर्व का पॉइंट है भाई, है ना, कर्व का पॉइंट है, तो इसको उठा के रख दो ना इसमें, तो टू इंटू कितना लिखूं बताओ, वन बाई एटीन यानी कि नौ plus y square equal to one, है ना, तो y की वैल्यू मुझे लग रहा है यहां से क्या आएगी, प्लस में लेना है ना, प्लस में one minus one by nine तो two root two by three, तो यानी ये पॉइंट आएगा बच्चों two root two by three, तो ये पॉइंट ही आ गया, तो बीटा तो आराम से निकल जाएगा। ये जीरो कॉमा बीटा से भी पास कर रहा है, तो इसमें एक्स को रखिए जीरो तो ये साफ, और वाई को रखिए बीटा, और वाई वन क्या है, वाई वन देखिएगा यहां से आएगा two root two by three और थ्री ऊपर इक्वल टू माइनस हाफ, यानी बीटा की वैल्यू मुझे लग रही है guys two root two by three type का आना चाहिए, यानी कि बॉम्बे ऑप्शन है ना, बीटा का option Bombay two root two by three है ना, मेरे ख्याल से सही है, देख लीजिएगा। नहीं गड़बड़ है, गड़बड़ है। अच्छा कुछ गड़बड़ हुआ होगा फिर, हाँ यहाँ गड़बड़ हो गया है ना, यहाँ मैंने सब कुछ सही लिखा था, बस लास्ट में यहाँ पे शायद एक टू कट जाएगा है ना, ये कट जाएगा, root two by three, sorry the answer is not B Bombay, this is going to be D Delhi है ना। तो लास्ट स्टेप पे भी गलत हो गया तो भाई गलत हो गया है ना, माइनस वन मिल जाएगा, तो इसलिए थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। Answer is D Delhi, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले पे चलते हैं। Let E one and E two are the eccentricities of this ellipse, b is less than five, मतलब हॉरिजॉन्टल वाला है, and the hyperbola E one E two one दिया हुआ है, तो पहले वाले का एक्सेंट्रिसिटी निकाल लेते हैं। अच्छा E one E two one है तो E one square E two square भी वन है, तो यानी ई वन स्क्वायर निकाल लेते हैं। ई वन स्क्वायर कैसे निकलेगा, रूट अंडर खत्म हो जाएगा इसका, तो वन माइनस कितना होता है बी स्क्वायर बटा पच्चीस है ना, इंटू ई टू कैसे निकलेगा, इससे निकलेगा, तो इसका होता है वन प्लस बी स्क्वायर बटा सोलह and that is equal to one, ऐसा कुछ आएगा इक्वेशन है ना। तो मुझे लग रहा है कि देखो उसको मल्टीप्लाई करोगे वन माइनस बी की पावर फोर और नीचे आएगा ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन और plus B square by sixteen है ना, समझना ध्यान से इसके साथ, और इसके साथ आएगा माइनस बी स्क्वायर बटा पच्चीस इक्वल टू वन, तो चोर निकल के भागा, वन गया है ना। अब अगर वन चला गया तो यानी यहां से एक बी स्क्वायर भी निकल रहा है बाहर, तो यानी यहां क्या आएगा माइनस बी स्क्वायर बटा पच्चीस गुने सोलह, मुझे लग रहा है पच्चीस गुने सोलह से मल्टीप्लाई कर देते हैं ना, प्लस वन बटा सोलह माइनस वन बटा पच्चीस इक्वल टू जीरो। तो भाई मेरे बी स्क्वायर तो जीरो नहीं हो सकता है, है ना, तो पूरी मजबूरी इसको ही है, तो इसको जीरो होना पड़ेगा। इसको जीरो करोगे तो बी स्क्वायर बटा पच्चीस गुने सोलह and that is equal to one by sixteen minus one by twenty five, take calcium sorry LCM. तो जैसे ही आपने इसमें एलसीएम लिया तो पच्चीस गुने सोलह है ना, सोलह सोलह और पच्चीस में सोलह गया मेरे ख्याल से नौ, ये खच से कटा, बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई नाइन। सवाल क्या है वो पता नहीं। If alpha and beta are the distances of the foci of the ellipse and the foci of the hyperbola respectively, then alpha comma beta is, है ना। तो alpha and beta are the distances between the foci of the ellipse. तो यानी कि अगर Ellipse के बीच का है, Ellipse के बीच का है, तो पहले तो हम लोग लिख लेते हैं, यहाँ पे आ गया एक्स स्क्वायर बटा पच्चीस प्लस वाई स्क्वायर बटा नाइन इक्वल टू वन। तो इसके फोक इसके फोसाई क्या होंगे, तो मुझे लग रहा है कि देखो पच्चीस में नौ गया सोलह, तो मेरे ख्याल से four comma zero and minus four comma zero.
तो यानी बच्चों F1 F2 के बीच का दूरी क्या हुआ, alpha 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 alpha, तो अल्फा हो जाएगा 8। तो देखिएगा 8 अल्फा हो जाएगा, है ना, अल्फा इज 8 है ना, इनके बीच का दूरी 8 है ना। कोई बोले सर इसके बीच तो बी स्क्वायर अगर 9 है बच्चों तो 16 9 25 है ना, 16 9 25 इसमें जुड़ता है ना A square plus B square. तो मेरे ख्याल से इसका फोकस हो जाएगा आपका five comma zero and minus five comma zero, तो इसके बीच का डिस्टेंस है 10, यानी बीटा की वैल्यू हो गई 10, 10 बहाने करके, सॉरी एट कॉमा टेन है ना, मेरे ख्याल से करेक्ट आंसर यही होगा एट कॉमा टेन। क्लियर है मेरे ख्याल से, है ना। आगे बढ़ते हैं, आंसर इज ए, यस बचे। अगले सवाल पे चलते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि let this a greater than b be an ellipse length of whose latus rectum is 10, मतलब इसमें two b square upon a की वैल्यू फटाफट से बतला दी है 10 के बराबर है, है ना। बी स्क्वायर का हमें पता ही है a square into one minus e square, जहां भी जरूरत पड़ेगी इस्तेमाल कर सकते हैं। If its eccentricity has the maximum value function, यहां से अरे भगवान एक्सेंट्रिसिटी जो है वो इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू को बोल रहा है, तो ये तो अपना क्वाड्रेटिक है, जाना पहचाना है ना, पुराना है। तो अगर याद हो तो सिर्फ ये वाला पार्ट हम चेंज कर सकते हैं, है ना। ये वाला पार्ट वेरिएबल है, तो ये वाला पार्ट कैसा है, ये वाला पार्ट ऐसा है, एक क्वाड्रेटिक है, है ना। T माइनस टी स्क्वायर में फोकस, फोकस ऑन ओनली काम की चीज, टी माइनस टी स्क्वायर। तो यानी ये 0 और 1 पे काटते हुए उल्टा पैराबोला है, तो इसका मैक्सिमम कहां पे आएगा, हाफ। तो यानी कि फाइव ऑफ टी का मैक्सिमम कितना आएगा, है ना, जो कि एक्सेंट्रिसिटी है, तो फाइव बाई ट्वेल्व तो फिक्स वैल्यू है। हाफ पे कितना आएगा, हाफ माइनस वन बाई फोर। ले लीजिए कैल्शियम मतलब एलसीएम 12, तो पांच दो छक्की छक्के बारह और चार तिया बारह, तो पांच छह ग्यारह, ग्यारह में तीन गया नौ बटा बारह, अरे वाह, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तो एक्सेंट्रिसिटी आ गया boss, maximum value that is three by four, है ना। और ये चीज दी हुई है, देख लेना ध्यान से। तो हम लोग बोल सकते हैं कि चाहो तो उसको ऐसे लिख लो, बी स्क्वायर को a square into one minus e square, तो ये बनेगा। और यहां से अगर आप यहां से लिखते हैं वन माइनस नौ बटा सोलह, है ना, समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से, बिल्कुल स्मूथ चल रहा है ना। बी स्क्वायर को लिख दिया a square into one minus e square ऐसा करके, तो एक तो पहले इसको काटो जरा पांच, और ए इंटू सोलह में से नौ गया, बड़ा अजीब सा लग रहा है, ये एलिप्स ही है ना। हाँ मतलब कैलकुलेशन जैसे ही गंदा होना था ना, तो एक बार को विचार आता है कि यार कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया ना। आ, इसकी मैक्सिमम वैल्यू रखी half one half minus one by four, that is one by four, तीन पाँच तीन आठ, मुझे लग रहा है यहाँ गड़बड़ हो गया है, छः पाँच ग्यारह माइनस तीन गया आठ, आठ बटा बारह, आठ बटा बारह, चार दुनिया आठ, चार तीन बारह, टू बाई थ्री आ रहा है भाई, टू बाई थ्री आ रहा है, सॉरी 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 भाई, टू बाई थ्री का मतलब फोर बटा नौ, अब देखो प्यारा सा गया, नौ में चार गया पांच बटा नौ, इस पांच, पांच से पांच कट गया, ए की वैल्यू नाइन आ गई है ना, ए की वैल्यू नाइन आ गई, तो ए स्क्वायर तो आ गया भाई eighty one, eighty one. B square निकाल लेते हैं, बी स्क्वायर कितना था, था a square into one minus four बटा नौ, नौ में से चार गया पांच, है ना, और ये नौ पच्चीस पैंतालीस, सॉरी। तो मुझे लग रहा है कि दिस इज 45, तो 81 प्लस 45 पांच एक छह आठ चार बारह, तो चेक कर लीजिएगा ना, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस आ रहा है ना, सही है मेरे ख्याल से, सही चल रहा है, आगरा सही है। आगे बढ़ते हैं। Next question is which of the following points lies on the locus of the foot of the perpendicular upon any tangent to the ellipse. क्या बोल दिया? Which of the following point lies on the locus of the foot of the perpendicular drawn from the tangent from any. अच्छा, ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात कह रहा है कि भाई किसी भी फोकस से अगर हम, जैसे ये आपका एलिप्स है, है ना, और कोई बोल रहा है कि इसके ऊपर कोई टेंजेंट है, है ना, इसके ऊपर कोई टेंजेंट है, टेंजेंट है, और इसके फोकस से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, ये हाईलाइट्स वाला पॉइंट हो गया कि अगर हमने फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया तो याद कीजिए ये पॉइंट कहां लाई करता था, auxiliary circle of the ellipse पे। तो अगर ये auxiliary circle of the ellipse है तो ऑक्सिलरी सर्कल दो सेकंड में x square plus y square equal to a square मतलब फोर। तो ये बिल्कुल प्रूव किया हुआ क्लास के अंदर है ना, x square plus y square equal to four. तो अब बोला कि कौन सा पॉइंट पास नहीं कर रहा है, है ना, नॉट नॉट नॉट, तो ये लोकस आ गया है ना, लाइज ऑन, लाइज ऑन सॉरी, तो वन प्लस थ्री फोर, अरे यही लाई कर रहा है <laughs> खत्म हो गया खेले तो मेरे ख्याल से ये नहीं कर रहा है, चार तीन सात नहीं है, नहीं, हाँ करेक्ट कर लिया मैंने, है ना। तो मेरे ख्याल से this answer is again Agra, this answer is again Agra, yes. अब अगला सवाल, if the normal at the end of the latus rectum passes through an extremity of the minor axis, मतलब पता नहीं ये सुन के ऐसा लगा कि मेरे को क्लास में बताया हुआ लग रहा है, तो मेरे ख्याल से आ, यस, मेरे ख्याल से बेसिक इलस्ट्रेशन है ये, बेसिक इलस्ट्रेशन कि हम लोग इसमें बतलाते हैं कि भाई मान लीजिए जो नॉर्मल हुआ है वो जो है पास कर गया कोनो पॉइंट से, कहां के पॉइंट से, माइनर एक्सेस है ना। तो जैसे मान लीजिए कि ई वाला जो है ई लेटस रेक्टम है, तो ई वाला जो लेटस रेक्टम है तो इसका पॉइंट क्या हो गया, A E comma B square by है ना। अब यहाँ पे लिखते हैं नॉर्मल, नॉर्मल लिखना आपको सिखाया अभी अभी, ए स्क्वायर एक्स, एक्स की जगह क्या हो जाएगा A sorry A square x upon x one, x one मतलब A sorry, minus B square y upon y one, यानी बी स्क्वायर और ऊपर ए है ना, ऐसे ही इक्वल टू, हाँ equal to a square e square, a square minus b square को आप लिख सकते हैं ए स्क्वायर ई स्क्वायर, तो बी स्क्वायर से बी स्क्वायर गया, एक ए भी गया, तो यानी एक ए और जाएगा, तो एक्स अपॉन ई, ध्यान से देखिएगा, x upon e minus y equal to a square. अब ये बोला कि ये गुजर गया, मतलब ये गुजर गया कहां से, आ, इससे जीरो कॉमा माइनस बी से, तो जीरो कॉमा माइनस बी रख देते हैं, तो यहाँ प्लस बी हो जाएगा, है ना, जीरो पे ये साफ हो जाएगा, इक्वल टू ए स्क्वायर, तो दोनों साइड स्क्वायर मार दीजिए, तो बी स्क्वायर कितना आएगा, ए स्क्वायर इंटू ई की पावर फोर, बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आई, a square into one minus e square equal to a square into e की पावर फोर, कटा किसका, ए स्क्वायर का, है ना, तो यानी ई की power four plus e square minus one is zero. मुझे लग रहा है कि दिल्ली ऑप्शन में आ रहा है ना, दिल्ली ऑप्शन में आ रहा है, तो ये मुझे याद आ गया, ये क्लास इलस्ट्रेशन में अपना चलता है ना, डी, यस। अगले सवाल पे आ जाइए, अगले सवाल पे गुरु आ जाइए।
अगला सवाल क्या कह रहा है कि if the curve this intersect the line this, तो भाई एक कर्व है जो कि मुझे एलिप्स टाइप का ही लग रहा है, x square upon two plus y square upon one, तो मेरे ख्याल से हॉरिजॉन्टल ही चलेगा, है कि नहीं? देखिए तो हम लोग बोले क्या कि आ, किसकी बात हो रही है, if the curve this intersect the line x plus y equal to one, तो ये यार ये पॉइंट है आपका, याद है ना, जीरो कॉमा वन, तो x plus y equal to one इससे पास कर रहा है, और ये पॉइंट क्या होगा, अगर इसको इक्वेशन को आप लिखिएगा x square upon two plus y square equal to one, तो ये है बच्चों रूट टू कॉमा जीरो। तो मुझे क्या लगता है ना, मुझे क्या लगता है कि ये लाइन कुछ x plus y equal to one वाली ऐसी लाइन आएगी, है, है या नहीं सोचो, क्योंकि ये पास करेगा वन कॉमा जीरो से भी, तो पहले ही काटते हुए जाएगा। तो बोल रहा है क्या कि ये जो पॉइंट्स है ना, ये जो पॉइंट्स है at two points P and Q, P and Q, तो बोला कि पी और क्यू कितना सबटेंड कर रहे हैं at the origin, at the origin. तो देखो अगर पी और क्यू सबटेंड कितना कर रहे हैं ओरिजिन पे, तो हमें लगता है कि ऐसा कुछ बनाना पड़ेगा आपको, ये वाला एंगल, तो ये 90 डिग्री तो दिख ही रहा है और प्लस ये एंगल है ना, प्लस ये एंगल। तो मेरे को क्या लग रहा है कि पाई बाई टू प्लस वाला आंसर होगा, तो या तो ये हो सकता है ए या तो सी, यानी बी और डी में तो आपका आंसर बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, है ना। आपको बोले सर अब ये कैसे निकालेंगे, तो क्यू पॉइंट निकालना पड़ेगा गुरु। क्यू पॉइंट निकालने के लिए दोनों को सॉल्व कर लीजिए, y equal to one minus x, x coordinate निकाल रहे हैं, है ना, इसका पॉइंट निकालना पड़ेगा क्यू का। तो हमने क्या कहा कि y equal to one minus x रख दीजिए, तो x square plus two times, बहुत सिंपल है ना सॉल्व करना, वन माइनस एक्स का whole square equal to two, तो यानी कि इधर आया x square plus two x square minus two x plus one equal to two, और यहाँ two x square plus x square is three x square minus four x, और यहाँ पे प्लस टू और इक्वल टू टू आ रहा है, तो लिख के काटें या काट के लिखें, I hope आप लोग बोलेंगे काट के लिखें, तो काट के लिख रहे हैं तो टू कट गया, तो वैल्यू आ गई जीरो, तो यानी यहां से x की दो वैल्यूज आ रही हैं zero and four by three, बिल्कुल जीरो वाला पॉइंट यही है, ये इंटरसेक्शन, यानी कि ये पॉइंट आ गया फोर बाई थ्री। आपको बोले वाई कैसा आएगा सर, अरे मक्खन वाई यहां से निकाल लो, y इक्वल टू कितना आ जाएगा वन माइनस एक्स, एक्स मतलब फोर बाई थ्री, तो मुझे लग रहा है कि यहां से आ जाएगा तीन माइनस चार माइनस एक बटा तीन, है ना। तो यानी हम लोग बोल सकते हैं अगर इसको मैंने बोला थीटा, तो भैया टेन थीटा क्या हो गया, टेन थीटा हो गया, है ना, यहां देखिएगा टेन थीटा हो गया, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए, अरे गाइस ये कुछ गड़बड़ा गया है, माइनस वन बाई थ्री है ना, तो आप ये one by three length wise तो वन बाई थ्री है ना, और नीचे फोर बाई थ्री, तो यानी कि ये आएगा वन बाई फोर है ना, पॉजिटिव एंगल लेना पड़ेगा आपको, है ना। तो इस this is tan inverse one by four, तो मुझे लग रहा है pi by two plus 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 tan inverse one by four, यानी फिर से आंसर इसका आ गया है आगरा, बिल्कुल आगरा पहुंच चुके हैं। अगले सवाल पे आते हैं, L be the common tangent lian, lian मतलब वही लाइन, The curve four x square plus nine y square equal to छत्तीस एंड दिस, ये दोनों सर्कल ही मतलब सॉरी ये सर्कल है, ये आपका वो है, हाँ वही समझ गए होंगे। हाँ तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ ना, x square plus y square equal to thirty one by four. तो याद कीजिए इसका स्लोप फॉर्म में कैसे लिखते हैं, tangent y equal to m x plus minus, है ना, ए, ए कितना हो जाएगा यहाँ से, ये ए स्क्वायर होता है तो ए हो जाएगा ये root under thirty one by four into root under one plus m square guys, ये होता है इसका टेंजेंट है सर्कल वाले का। इसका अगर आप निकालिएगा तो x square by nine plus y square by four equal to one. तो इसका टेंजेंट क्या होता है, y equal to m x plus minus root under a square m square, मतलब nine m square plus b square, है ना। तो अगर ये कॉमन टेंजेंट है तो दोनों को बराबर होना पड़ेगा, तो दोनों को बराबर कैसे करें, स्क्वायर करके कर दीजिए ना, स्क्वायर रूट गायब ही करना पड़ेगा। तो thirty one by four plus thirty one by four m square, है ना, ऐसे लिख लीजिए, equal to nine m square plus four, ऐसा करके आएगा। तो भाई मैं इसको इधर इसको इधर ले जा रहा हूं, तो नाइन एम स्क्वायर में से घटाव कीजिए thirty one m square upon four का, और उधर इकतीस बटा चार में घटाइए चार। तो जब इसका कैल्शियम मतलब एलसीएम लेके कीजिएगा तो छत्तीस में से इकतीस गया, पांच बटा चार एम स्क्वायर, और इधर आइए इकतीस में से सोलह भी जाएगा, है ना, सोलह जाएगा तो यहाँ चार आएगा नीचे, तो आ, पंद्रह, पंद्रह से सोलह पांच इक्कीस दस, हाँ ठीक है पंद्रह। तो ये चार से चार कटा, पांच से पांच मत काटिएगा, पांच से पंद्रह काटिएगा पूरा पूरा, तो एम स्क्वायर थ्री आया, यही पूछ रहा है sir. Then the square of the slope of the line, तो आंसर आ गया आपका m square equal to three, तो आंसर इज थ्री, राइट। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं guys. Let L be a tangent to this parabola at six comma two, तो ये तो लिखना बड़ा आसान है, वाई स्क्वायर की जगह वाई बाई वन यानी वाई इंटू टू, एक्स की जगह x plus x one by two, अच्छा सर, और माइनस ट्वेंटी, तो दो दूनी चार, एक दो मेरे ख्याल से सबसे कटता हुआ दिख रहा है, आपको भी दिख रहा होगा, है ना, दो से कटता हुआ। तो यानी यहां से y इक्वल टू कितना आएगा, x प्लस सिक्स और माइनस टेन, यानी x माइनस फोर है, x माइनस फोर है ना। चाहो तो सवाल एक बार देख लीजिए आप, है ना, x माइनस फोर। तो बोले let L be the tangent line to this parabola at six comma two, बना दिया मैंने, बना दिया, टेंजेंट आ गया। इफ एल इज आल्सो, मतलब ये यही टेंजेंट है इस पे भी, तो बी की, ये तो बहुत आसान हो गया। याद कीजिए अगर आपके पास ये टेंजेंट है तो m कितना है वन और c कितना है माइनस फोर। कंडीशन क्या होता है, c स्क्वायर मतलब सोलह इक्वल टू ए स्क्वायर मतलब two, m square that is one और plus b square that is b। तो b की वैल्यू मेरे ख्याल से आ रही है fourteen, hence the answer is B, Bombay. Bombay clear है बच्चों, क्लियर है मेरे ख्याल से, है ना, देख लीजिएगा, आंसर इज बी बॉम्बे। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आ जाइए। Let the maximum area of the triangle, या मैक्सिमम आ गया मतलब एओडी में घुस गया।
That can be inscribed in this ellipse, है ना। पहले तो सवाल लिख लीजिए, है ना, फिर बाद में बोलोगे कि नहीं देखा, देख लीजिए। तो let maximum area of the triangle that can be inscribed in this ellipse, a greater than 2 है बच्चों, तो अपन ऐसे ही बनाते हैं ना, इधर बना देते हैं, ठीक है। तो हम लोग बोले कि ये एलिप्स है आपका x square upon a square, है ना, plus y square upon four equal to one, ठीक है भाई। X square upon a square plus y square and having one of its vertices at one end of the major axis. तो मतलब एक तो शायद यहीं पर है ए कॉमा जीरो। तो maximum area of the triangle that can be inscribed in this ellipse having one of its vertices at the one end of the major axis of the ellipse and one of its side is parallel to the y axis, मतलब जो दूसरा साइड होगा y axis के पैरेलल होगा। तो देखो एरिया को अगर मैक्सिमाइज करना है बॉस, तो फिर आपको इधर की साइड ही वो दोनों पॉइंट्स लेने चाहिए, है ना, तभी आपका एरिया क्या हो पाएगा मैक्सिमम, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये आपके पास डायग्राम आएगा और इस एरिया को ही मैक्सिमम करना है। तो ये तो देखो एलिप्स का पॉइंट है, तो a cos theta two sine theta, तो थीटा के ऊपर सब कुछ डिपेंड करेगा। उसकी मैक्सिमम वैल्यू दी हुई है सिक्स रूट थ्री, तो उससे हमें ए आ जाएगा, है ना, उससे हमें सॉरी उससे हमें थीटा आ जाएगा, उससे हमें थीटा आ जाएगा मेरे ख्याल से। तो नहीं थीटा नहीं आएगा, हमें थीटा के टर्म में मैक्सिमाइज करना पड़ेगा और वो वैल्यू क्रिएट करेंगे सिक्स रूट थ्री से, तो ए ही आएगा, जो मैं पहले कह रहा था वही आएगा, है ना। और ये पॉइंट हो गया बच्चों a cos theta comma minus two sine theta, ठीक है भाई, देख लो। तो यानी इसका जब एरिया लिखेंगे, एरिया लिखेंगे तो बताओ कितना आएगा एरिया। मेरे ख्याल से इस ट्रायंगल का आएगा हाफ, और ये टू साइन थीटा, ये टू साइन थीटा, तो फोर साइन थीटा, थीटा का वेरिएबल है एफ ऑफ थीटा आएगा फंक्शन, है ना, और इनटू ये पूरा लेंथ है ना, यही हाइट होगा, यही हाइट होगा। तो मैं क्या कह रहा हूं कि अगर ये हाइट हुआ तो ये आ जाएगा ए, और ए कॉस थीटा घटाते हैं ना, तो a minus a cos theta, मतलब ए कॉस थीटा खुद में नेगेटिव होगा, है ना, कुछ ऐसा होगा कि कॉस थीटा खुद में नेगेटिव होगा, तो ये अपने आप क्या बन जाएगा प्लस। मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि cos theta should be negative, तभी हम लोग बोल रहे हैं कि ये पूरा लेंथ ऐड होके आएगा, है ना, पूरा लेंथ ऐड होके आएगा। चलिए तो दो दूनी चार, तो एफ ऑफ थीटा आ गया, एफ ऑफ थीटा आ गया टू साइन थीटा, बोला था ना, into a into one minus cos theta, और इसकी वैल्यू बोल रहा है सिक्स रूट थ्री है, तो पहले इसको मैक्सिमाइज करते हैं, आओ, तो उसके लिए थीटा आएगा पहले तो, तो f dash theta two a बाहर है, नहीं तो कांस्टेंट हो गया, साइन थीटा का क्या हो गया कॉस थीटा, और into one minus cos theta, सही है ना सर। और फिर कितना आएगा sine theta और वन माइनस कॉस थीटा का आएगा माइनस साइन थीटा, सही है सर। और इसको मैक्सिमाइज करने के लिए नेसेसरी कंडीशन इसको क्या कर दिया, जीरो। तो यानी यहां से आएगा cos theta minus cos square theta और माइनस नहीं, माइनस नहीं है तो ये तो वन ही हो जाएगा, फिर तो गड़बड़ा जाएगा, सॉरी ये प्लस हो गया ना, साइन थीटा और कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus sine square theta equal to zero. आप चाहो तो इसको कॉस थीटा में आप क्वाड्रेटिक बना सकते हो ना, तो cos theta minus cos square theta and this is also one minus cos square theta, है ना, सही है ना। यानी मुझे लग रहा है दोस्त कि two cos square theta minus से मल्टीप्लाई कर दिए, minus cos theta minus one is zero. तो ये तो cos theta equal to one इसका डायरेक्टली एक रूट दिख रहा है, तो मुझे लग रहा है इसमें कॉस थीटा की दो वैल्यूज आ रही है, एक तो वन आ रहा है और एक प्रोडक्ट ऑफ रूट से माइनस हाफ लग रहा है। कॉस थीटा वन नहीं चलेगा क्योंकि फिर उस केस में थीटा की वैल्यू आ जाएगी आपकी टू पाई टाइप की, है ना। तो ऑफ कोर्स थीटा अगर टू पाई टाइप का या जीरो टाइप का आता है तो ये जो पॉइंट है बिल्कुल ऐसे मतलब मिनिमम एरिया होगा, तो वो नहीं चलेगा। कॉस थीटा माइनस हाफ जो बोल रहा था कि एक्सपेक्टेड कॉस थीटा नेगेटिव होना चाहिए, तो एरिया कितना आ गया, दिया हुआ सिक्स रूट थ्री है मैक्सिमम एरिया, और हमारे पास कितना है टू ए साइन थीटा है ना, तो cos theta is guys minus half, second quadrant के हिसाब से आया होगा, है ना, तो theta two pi by three होगा, तो sine two pi by three कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और कॉस थीटा जब यहाँ माइनस हाफ रखोगे तो one minus minus half is three by two. तो मेरे ख्याल से क्लियर है सारा सिचुएशन, टू से टू कटा, तीन दूनी छह कटा, तो ए की वैल्यू आ रही है बच्चों फोर, है ना, ए फोर। अगर कैलकुलेशन सब सही है तो ए फोर आ रहा है। Then the eccentricity of the ellipse guys, A four आ गया, तो एक्सेंट्रिसिटी कितना होता है, एक्सेंट्रिसिटी होता है root under one minus B square upon A square. तो ए स्क्वायर है शायद, कहाँ गया यार, ए स्क्वायर है, ए फोर है, तो ये सिक्सटीन। तो मुझे लग रहा है कि ये चार चौके सोलह, रूट थ्री बाई टू टाइप का आना चाहिए, यानी कि the answer must be A Agra, the answer must be A Agra. I think फिर से आगरा ही आ गया <laughs> खूब सारे आगरा आए हैं भाई साहब। <laughs> आगे बढ़ते, ये सवाल भी आप देख लीजिए बच्चों, है ना, ये सवाल भी आप एक बार देख लीजिए, है ना। देखते हैं अगला, y इक्वल टू दिया हुआ है x plus one meets this line at two points P and Q। तो हम लोग बोले कि एक एलिप्स है और y equal to x plus one जो लाइन है, आ, मेरे ख्याल से देखो इस एलिप्स को अगर ध्यान से देखोगे ना तो ये पॉइंट है टू कॉमा जीरो, ये पॉइंट है माइनस टू कॉमा जीरो और ये पॉइंट है बच्चों zero comma root two and this point is zero comma minus of root two, और y equal to x plus one तो इधर से जाएगा फिर, यानी ये पॉइंट होगा आपका माइनस वन कॉमा जीरो और ये पॉइंट है जीरो कॉमा वन, पता नहीं शायद यही कह रहा हूं। तो the line y equal to x plus one intersect at two points P and Q, तो P और Q पे इंटरसेक्ट कर रहा है। अब क्या कह रहा है बच्चों, अब क्या कह रहा है कि if r is the radius of the circle with PQ as diameter, मतलब PQ को डायमीटर मानते हुए जो सर्कल बनाया गया है ना, वही कह रहा है ना, उसका रेडियस r है, तो PQ diameter है, तो यानी टू आर कैसे निकल जाएगा? टू आर मुझे लग रहा है ना डायमीटर की वैल्यू हो गई है ना, PQ को डायमीटर मानते हुए जो आप सर्कल बनाओगे भाई मेरे, तो उसका डायमीटर टू आर हो गया। तो मैं कैसे निकालूंगा, P और Q points को निकालना पड़ेगा। P point के x coordinate को मैंने x1 माना, तो y coordinate कैसे निकाल सकते हैं? देखो y line पे भी लाई कर रहा है, तो अगर x x1 है तो y कितना हो जाएगा, x1 plus one है ना। और ऐसे ही q क्या हो जाएगा, अगर q x2 है तो ये क्या आ जाएगा, x2 plus one. तो टू आर जो कि डायमीटर होगा, that is PQ का लेंथ, तो distance formula x1 minus x2 का whole square. x1 x2 कैसे निकलेगा, हमें दोनों कर्व को सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। और इसको भी जब डिफरेंस में लोगे तो वन कट जाएगा ना, x1 plus one और x2 plus one में वन कट गया, तो कितना बचा, x1 minus x2 का होल स्क्वायर। मतलब this is two r equal to root two times, है ना, ये डबल हो जाएगा, है ना, तो root two times mod of x1 minus x2 कैसे निकलेगा, difference of root guys, difference of roots कैसे निकाल सकते हैं, x में क्वाड्रेटिक बनाइए, तो y equal to x plus one यहां पटकिए, थोड़ा दर्द होगा बट सब हो जाएगा, है ना, x plus one है ना, पटक रहे हैं ना, ऐसा कुछ। लेट अस टेक मतलब एलसीएम, तो आप एलसीएम लीजिएगा तो फोर आएगा नीचे, और यहाँ एक्स स्क्वायर, और यहाँ आएगा two times x square plus two x plus one. Difference of root निकालना है बॉस, ध्यान रखिएगा। तो x square plus two x square, मुझे लग रहा है three x square plus six, sorry four x और plus two equal to sixteen, ऐसा कुछ आ रहा है, आप देख लो अगर सब सही है, है ना, सब सही है तो यानी कि हम लोग बोल रहे हैं कि x1 x2 तो इसी के रूट है, three x square plus four x minus fourteen. तो डिफरेंस ऑफ रूट्स कैसे आता है, root d upon mod a, root d, तो रूट डी कितना आ जाएगा सोलह और प्लस फोर ए सी, है ना, अगर सब सही चल रहा है तो कि माइनस फोर ए सी आएगा, बट ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, बारह चौके अड़तालीस के आठ हासिल चार, बारह कम बारह चार सोलह। बहुत ही अजीब सा आ रहा है, बहुत ही अजीब सा, बहुत अजीब। और अपॉन हम लोग कितना बोल रहे हैं, अपॉन हम लोग कितना बोले बताइए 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 बताइए, मॉड ए, मॉड ए मतलब थ्री, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ देख लो एक बार। तो हमारे पास ये कुल मिला के आ रहा है इन नटसेल, है ना। अब यहां से अगर सब कैलकुलेशन सही चल रहा है तो थ्री इधर लाओ और टू को नीचे ले आओ, तो हम लोग बोले कि थ्री आर और टू नीचे लाओगे तो एक कट के वन बाई रूट टू, और रूट अंडर के अंदर क्या बनेगा पता नहीं, कुछ ऐसा बनेगा। स्क्वायर करने के बाद यार वैल्यू बहुत बड़ी आ रही है, यहाँ पे ऐसी कोई वैल्यू है नहीं, तो मुझे लगता है हुआ है कहीं कैलकुलेशन एरर, और मुझे लग रहा है कि इधर चार कैसे आया भगवान जाने, भगवान जाने, भगवान ही जाने कैसे आया। तो भैया इधर वन था तो ये फोर था, तो भैया इधर क्या आएगा माइनस टू आएगा, है ना। तो भैया ये सब गड़बड़ा गया है, तो माइनस टू आएगा तो सोलह तो सही था, और क्या आएगा सोलह के साथ आएगा तो प्लस में ही, लेकिन आएगा क्या फोर ए सी, चार दूनी आठ दिया चौबीस। अब सही लग रहा है भाई साहब, जान में जान है। तो हम लोग बोले कि जान में जा, जान में जा, जान में जान आ गया, तो अब इस जान का क्या करना है, चौबीस छह तीस दस चालीस है ना, तो थ्री आर का स्क्वायर अगर करते हो तो चालीस बटा दो बीस आना चाहिए, बीस क्या आंसर में है, यस फाइनली मैच कर गया। तो देख रहे हो जरा सी गलती और काम गड़बड़, ए फिर से, अरे भाई साहब गजब ए चल रहा है तो। <laughs> ए अगले सवाल पे आते हैं बच्चों, अगले सवाल पे आते हैं। सॉल्व करने से पहले आप एक बार देख लीजिए फटाफट से पूरे क्वेश्चन को। Let the common tangents to this and this intersect at a point Q। तो ये तो भाई अपना वो है circle, x square plus y square equal to nine by four और यहाँ है y square equal to m x. तो इसका सॉरी एम एक्स नहीं फोर एक्स, इसका क्या होता था भाई, y equal to m x plus a by m, a की वैल्यू है वन, और इसका क्या होता है y equal to m x plus minus a, a हो जाएगा यहाँ पे थ्री बाई टू, बढ़िया वैल्यू है, into root under one plus m square. अगर इसकी कॉमन टेंजेंट की बात हो रही है ना, let the common tangent to the two curves intersect at the point Q, तो अगर इसके कॉमन टेंजेंट की बात हो रही है गुरु, तो इन दोनों के इस वाले पार्ट को इक्वेट करना पड़ेगा। मैंने पैराबोला में भी बहुत सारा करके दिखाया और Ellipse में भी करके दिखा रहा हूँ, और इसको स्क्वायर ही कर लो ना डायरेक्ट, तो nine by four into one plus m square equal to one by m square, है ना। इस क्वाड्रेटिक को सोल्व करना पड़ेगा बच्चों, है ना। तो एम स्क्वायर को इधर लाइए तो nine m square plus nine m की power four equal to four, है ना। अब इसको इधर ले आइए तो नाइन एम की power four plus nine m square minus four equal to zero, छत्तीस आ रहा है, बारह तीन छत्तीस, बढ़िया टूट रहा है। नाइन एम की power four plus twelve m square minus three m square minus four equal to zero, मतलब इसके दो फैक्टर बचो, three m square plus four और three m square minus one. तो पहला वाला फैक्टर तो नॉन जीरो है क्योंकि three m square plus four कभी भी जीरो नहीं होगा, तो three m square minus one को जीरो कीजिएगा तो स्लोप की वैल्यू आ रही है guys one by root three plus minus. तो अभी तक पहली लाइन पे ही चल रहे हैं भाई, ये दोनों का कॉमन पॉइंट है क्यू। तो ये वैसे तो देखो आ, सिंपल ही लग रहा है मेरे को कि अगर आप बनाते हैं तो आपको दिख जाएगा कि भाई इनके कॉमन टेंजेंट्स तो इंटरसेक्ट कहाँ करेंगे बताओ। तो मुझे लग रहा है इसके कॉमन टेंजेंट्स इंटरसेक्ट तो एक्स एक्सिस पे ही करने चाहिए, है ना। तो हमने बोला y square equal to four x वाला तो ऐसे बनेगा, तो इनके जो टेंजेंट्स कटेंगे तो मुझे लग रहा है कि यार कुछ ऐसे ही तो कटेंगे, पता नहीं उससे क्या फायदा होगा वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन अभी एक बार सवाल देख लेते हैं, नहीं तो अब तो मेरे ख्याल से कॉमन टेंजेंट कुछ ऐसा ही होगा, और ये जहां भी कटने वाला होगा ना वो एक्स एक्सिस का ही कोई पॉइंट होगा ना, क्योंकि सिमेट्री है बहुत ज्यादा हाईली सिमेट्रिक स्ट्रक्चर है। तो ये पॉइंट होगा शायद क्यू, है ना, ये पॉइंट होगा शायद क्यू, तो क्यू पॉइंट निकल सकता है ना, क्योंकि हमें क्या निकालना है एक्स इंटरसेप्ट। तो हम लोग बोले कि अगर इसका एक्स इंटरसेप्ट निकालेंगे तो y को जीरो रख दीजिए, y को जीरो रखिएगा, है ना, तो mx equal to minus one by m और x की value minus one by m square. M square कितना आया था बच्चों, m square आया था वन बाई थ्री, तो यहाँ वन बाई थ्री रखिएगा तो मुझे लग रहा है कि माइनस थ्री बन जाएगा। तो यानी ये जो पॉइंट, सॉरी ये जो पॉइंट है ये माइनस थ्री कॉमा जीरो है। अब आगे का सवाल पढ़ते हैं। तो let the common tangent to these two curve intersect at the point Q, जो कि हमने देख लिया। Let an ellipse centred at the origin, एक Ellipse है जिसका सेंटर ओरिजिन है and has length semi minor and major axis equal to O Q and six. अच्छा, तो सेमी माइनर है ओ क्यू, तो यानी कि मुझे लग रहा है कि बी की वैल्यू दे दी ना भाई इसने, बी की वैल्यू दे दी थ्री, सेमी माइनर है ना, तो सेमी माइनर इज बी, तो बी की वैल्यू दी three and semi major axis six, तो ए की वैल्यू दे दी सिक्स, ये है। तो बोल रहा है क्या कि has length semi minor axis and major axis at this and this respectively, if E and L denotes the eccentricity and the length of the latus rectum. तो ये तो इजी हो गया। अब इसके आगे तो एक्सेंट्रिसिटी निकाल लो, खत्म। ई स्क्वायर इक्वल टू कितना देगा, root under one minus b square, sorry b square is nine और ए स्क्वायर इज छत्तीस। तो मुझे लग रहा है कि sorry not E square, it's E, it's E and now this is E square, E square is going to be नौ चौके छत्तीस, तो थ्री बाई फोर है ना, थ्री बाई फोर है ना, E square is three by four. और एल जो होता है वो होता है टू बी स्क्वायर, मतलब टू बी स्क्वायर मतलब नाइन अपॉन ए मतलब छह, तो मेरे ख्याल से थ्री आ रहा है। तो हमें पूछा क्या है, एल बाई ई स्क्वायर मतलब थ्री अपॉन ई स्क्वायर मतलब थ्री और ऊपर फोर, तो ये कटा और ई बाई सॉरी क्या था भाई, एल बाई ई स्क्वायर ना, तो मुझे लग रहा है कि देखो वो एल अपॉन ई स्क्वायर आ रहा है शायद फोर के बराबर, है ना। एल अपॉन ई स्क्वायर किसके बराबर आ रहा है, फोर के बराबर। डी, डी नहीं होगा, मतलब इट शुड बी फोर, है ना। जनरली वन टू थ्री फोर लिखा रहता है ना, तो वैसे हो गया होगा। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर जो आएगा that is going to be D Delhi, ठीक है ना, मतलब सॉरी फोर। <laughs> अच्छा आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, फटाफट से सवाल को देख लीजिए बच्चों, सभी बच्चे देख सकते हैं सवाल को मेरे ख्याल से। यस कमान, देखते हैं the locus of the mid point of the line segment joining a point four comma three. तो एक पॉइंट है four comma three and the point on the ellipse, और एक पॉइंट है Ellipse पे। तो अगर इस पॉइंट पे है, सॉरी Ellipse पे है, तो इसको डिवाइड कर लीजिए तो ये आ जाएगा। तो भाई इसके मिड पॉइंट का लोकस, तो इसके ऊपर कोई पॉइंट आपको लिख सकता है, पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट है ना, आपको पता ही है कितना, two cos theta and then is going to be root two sine theta, yes और नो। तो हम लोग बोल रहे हैं क्या कि फोर कॉमा थ्री और ये जो भी पॉइंट है इसका मिड पॉइंट का लोकस, तो इसको एच के बोलिए ना, बोलिए ना, एच के बोलिए ना। तो हम ले कि टू एच कितना हो जाएगा, टू एच हो जाएगा बच्चों four plus two cos theta, yes और नो। और टू के क्या हो जाएगा, टू के हो जाएगा three plus root two sine theta, है कि नहीं, देख लो आप, है कि नहीं, देख लो। तो यानी यहां से अगर हम लोग लिखते हैं बच्चों तो कितना आएगा, two h minus four upon two equal to cos theta. और यहां से क्या लिखते हैं, two k, two k minus three upon root two equal to sine theta. पूछ क्या रहा है पहले वो भी तो देख लो, एक्सेंट्रिसिटी पूछ रहा है। तो हम लोगों को लगता है कि अगर हम इसको निकालना है लोकस को तो क्या करें बताओ, स्क्वायर एंड एड। तो देखो इसमें से एक टू कट रहा है, तो यानी यहाँ स्क्वायर करोगे तो मुझे लग रहा है एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर इस कॉस स्क्वायर थीटा है ना, टू कट जाएगा। और इसमें से अगर आप इसको स्क्वायर करते हैं तो टू वाई माइनस थ्री का whole square upon two equal to one ऐसा आएगा। तो मुझे लग रहा है बच्चों अभी ए स्क्वायर बी स्क्वायर निकल जाएगा, वन टू निकालो तो फोर आ जाएगा ना, तो y minus three by two का होल स्क्वायर है ना अपॉन कितना आएगा, फोर है और नीचे टू है तो कटेगा तो ऊपर टू, यानी कि नीचे हाफ बनेगा। अरे टू निकालो ना, तो y minus three by two और ऊपर फोर, तो टू टू जा फोर, और वो जो टू को नीचे लगे लिखोगे तो ये हाफ हो जाएगा। तो एक्सेंट्रिसिटी क्या होता है, root under one minus b square by a square, तो हाफ और नीचे वन, तो one by root two is the answer. Yes, C Calcutta. इस बार थोड़ा सा चेंज हुआ है, answer is C Calcutta now guys, let's see C C. अगला सवाल आप लोग फटाफट से देख लीजिए एक बार। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल में, काफी भारी भरकम सवाल लग रहा है। Let PQ be a focal chord of the parabola y square equal to four x. चलो देखते हैं, तो ले कि y square equal to four x बना लो, है ना, y square equal to four x बना लो, बना लो।
ठीक है ना, y square equal to four x such that it subtends focal chord। तो फोकल कॉर्ड हो गया वन कॉमा जीरो से पास करने वाला, है ना, वन कॉमा जीरो से पास करने वाला। अब such that it subtends 90 degree, अच्छा तो 90 डिग्री इधर कहीं बना रहा है ये भाई, तो m1 m2 minus one है ना, जैसे ही 90 डिग्री आता है तो m1 m2 चमक जाता है ना, 3 कॉमा जीरो। फोकल कॉर्ड की एक्सट्रीमिटी को लिखना सिखाया गया था at square comma two at and a upon t square comma minus two a upon t, याद कीजिए। तो हम कि ए वन है तो a t square comma two a t मतलब टू टी, और इधर कितना हो जाएगा ए अपॉन टी स्क्वायर मतलब वन बाई टी स्क्वायर, और फिर कितना था क्योंकि t one t two minus one है ना, और minus two a upon t मतलब ऐसा, तो यानी यहाँ 90 है तो m one m two minus one कीजिए तो two t minus zero is two t not two t upon t square minus three into into इधर स्लोप लीजिए तो minus two upon t minus zero और अपॉन कितना आएगा one by t square minus three, और इसकी वैल्यू गाइज माइनस वन, तो टी से टी कटा माइनस से माइनस, तो ऊपर आया चार और क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके लिखोगे है ना ऊपर, तो t square into one by t square is one minus three minus three is plus nine, coming to last part minus three by t square है ना, और माइनस थ्री टी स्क्वायर ऐसा बनेगा। देख लो है ना, देख लो। तो मुझे लग रहा है कि इसको जब इधर लाइएगा तो three upon t square plus three t square equal to नौ में एक दस, दस में चार गया छह, ऐसा बन रहा है। तो यानी यहां से क्या बना बच्चों, t square plus one by t square equal to two, यानी ये बहुत परफेक्ट स्क्वायर टाइप की चीज बन गई है ना। यहीं से दिख रहा है कि टी की वैल्यू या तो वन होगी या माइनस वन होगी, है ना, एम जी एम टाइप की चीज दिख रही है। और बाकी आप चाहो तो इसको इधर से लेकर आ जाओ, minus two t square plus one, तो मुझे लग रहा है यार टी स्क्वायर माइनस वन का whole square equal to zero, so the value of t is one और माइनस वन, जो भी है, है ना, वन और माइनस वन। तो मुझे लग रहा है टी की वैल्यू वन लो चाहे माइनस वन लो, तो यही पॉइंट उल्टे पुल्टे हो जाएंगे। जैसे वन लिया मान लिया, वन लिया तो ये वन टू हो जाएगा, ये वन माइनस टू हो जाएगा, माइनस वन लिया तो ये वन माइनस टू हो जाएगा, जो कि यहाँ नहीं हो सकता, उसको नीचे होना पड़ेगा, और ये वन टू हो जाएगा। तो मतलब पॉइंट वही आएंगे, one comma two and one comma minus two. तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं डायग्राम आप। अच्छा पहले आगे का सवाल एक बार पढ़ लेते हैं। और let the line segment P Q be also, अच्छा इसका भी फोकल कॉर्ड है। अच्छा तो हम एक काम करते हैं ना कि ज्यादा बढ़िया है कि हम एलिप्स ही बना लेते हैं, पहले एलिप्स ही बना लेते हैं ऐसे। तो उस इस एलिप्स का जो फोकल कॉर्ड दिया हुआ ना गुरु, ये भी यही दिया हुआ है, मतलब ये पॉइंट वन कॉमा जीरो हो गया और ये पॉइंट्स वन कॉमा टू और वन कॉमा माइनस टू इस पे लाई कर रहे हैं, ये खुद कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं। तो क्योंकि कह रहा है कि let the line segment PQ be also a focal chord of this ellipse, if E is the eccentricity of the ellipse then the value of 1 by e square निकालना है। तो ये इसका ही फोकल कॉर्ड हो गया। अच्छा, ये वन कॉमा टू और वन कॉमा माइनस टू इस एलिप्स की इक्वेशन को सेटिस्फाई तो करेगा ना? करेगा सर, करेगा सर, बिल्कुल करेगा सर। तो वन कॉमा टू अगर हम इसमें डाल देते हैं तो one by A square plus four by B square equal to one, बिल्कुल सही है सर। दूसरी बात, दूसरी बात है ना, अब हम यहां बोल सकते हैं कि फोकल कॉर्ड है वन कॉमा जीरो, यानी सॉरी फोकस है वन, तो यहां से कितना आएगा बताओ? Root under A square minus B square should be one, yes और नो, यही होगा। तो यानी हम लोग बोल सकते हैं कि ए स्क्वायर, या अगर ये नहीं चमका हो तो आप ऐसे लिखे ना, B square is what, A square into one minus E square, yes और नो। तो यानी यहां से बी स्क्वायर कितना आया बच्चों, बी स्क्वायर आया ए स्क्वायर और minus A square E square, A E one है, है ना, फोकल, फोकल कॉर्ड है, है ना, समझ रहे हो, ए वन है तो ए स्क्वायर माइनस वन हो गया। अब बी स्क्वायर अगर ए स्क्वायर माइनस वन है तो हम इसको उठा के इसमें रख देते हैं, तो one by A square plus four upon A square minus one equal to one. इससे सॉल्व करके ए स्क्वायर आएगा, फिर बी स्क्वायर आएगा, फिर एक्सेंट्रिसिटी आ गया। तो हम लोगों ने इसका एलसीएम लीजिए, A square minus one plus four A square, और इसका एलसीएम लेने के बाद उधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ए की power four minus A square. आइए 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 बच्चों, तो ए की power four, five A square minus A square, तो माइनस सिक्स ए स्क्वायर और प्लस वन। तो ए स्क्वायर की वैल्यू यहां से आएगी छह प्लस माइनस रूट अंडर छत्तीस में से चार गया बत्तीस अपॉन दो। सही है बच्चों, यानी कि हम लोग बोल रहे हैं कि ए स्क्वायर की जो वैल्यू आ रही है ना टू काटने के बाद थ्री प्लस माइनस रूट बत्तीस, रूट बत्तीस हो गया सोलह दूनी बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस, तो four root two, four root two को टू से काटोगे तो टू रूट टू है ना। तो अगर मैं यहाँ पे मान लो three plus two root two वाली वैल्यू लेता हूँ, है ना, तो मेरे ख्याल से आ, क्योंकि देखो A square greater than B square दिया हुआ है ना, उस चीज का भी देख लेना एक बार। तो बी स्क्वायर यहां से क्या आएगा, ए स्क्वायर माइनस वन, मतलब इससे वन घटा दो तो two plus two root two. तो हमें वन बाई ई स्क्वायर निकालना है, तो ई स्क्वायर कितना आएगा बताओ? ई स्क्वायर मेरे ख्याल से तो आ जाएगा one minus B square upon this. तो जब इसको सब्ट्रैक्ट करके लिखोगे नीचे एलसीएम लेके तो three plus two root two और ऊपर आएगा three minus two that is one और टू रूट टू कट जाएगा, तो one upon E square is one upon three plus two root two. बाकी एक दूसरी वैल्यू भी पॉसिबल लग रही है, लेकिन मेरे ख्याल से ऑप्शन में नहीं है, तो मेरे ख्याल से बॉम्बे इज द ऑप्शन. बाकी हम मैंने उस पर चेक नहीं किया, हो सकता है रिजेक्ट भी हो रही हो, बाकी मैंने उस पर देखा नहीं है। तो इससे हमारा ऑप्शन जो है अपना वन बाई ई स्क्वायर के लिए आ जा रहा है ना, बॉम्बे ऑप्शन देख लीजिए, yes Bombay is the option. अगले सवाल पे चलते हैं। The acute angle between the pair of tangents drawn to this ellipse from the point one comma three. मतलब यहां पे क्या कह रहा बॉस कि हम वन कॉमा थ्री से है ना, हम वन कॉमा थ्री से पेयर ऑफ टेंजेंट बना रहे हैं इस एलिप्स पे।
तो पॉइंट बाहर का ही है ऑफ कोर्स। तो हम लोग कि अगर यहां से हम पेयर ऑफ जो भी है बना रहे हैं तो इसके बीच का जो एंगल है, शायद एक्यूट एंगल ना, है ना, एक्यूट एंगल वो बतलाना है। तो देखो अगर वन कॉमा थ्री है तो मेरे ख्याल से यार अपन यूज कर लेना क्या, स्लोप वाला केस, क्योंकि एंगल डायरेक्ट निकल जाएगा। तो हम लोग कि इसको लिखेगा तो एक्स स्क्वायर अपॉन है ना फाइव से डिवाइड मारिए तो five by two A square ये हुआ, y square upon five by three B square ये हुआ वन। तो अब मैं बोल रहा हूं कि इसका स्लोप फॉर्म वाला लिख लेते हैं, तो y equal to m x plus minus root under a square m square plus b square, है ना, चेक कर लेना एक बार आप लोग ने। अब ये पास कर रहा है वन कॉमा थ्री से, तो इसमें रख दो तो थ्री और यहां वन रखोगे तो थ्री माइनस एम का whole square equal to five m square by two plus five by three. तो यहां क्या आएगा एम स्क्वायर है ना माइनस सिक्स एम और प्लस नाइन, यही बनेगा। एंड हमें यहां से निकालना क्या है एक्यूट एंगल। अच्छा m one minus m two वाली चीज है ना, तो five m square by two plus five by three ऐसे ही बनेगा। तो मुझे लगता है एलसीएम लेके लिख लेना चाहिए हमें, है ना, सिक्स एम स्क्वायर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो माइनस छत्तीस एम और छह नौ चौवन इक्वल टू छह से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पे आएगा तीन, फिफ्टीन एम स्क्वायर और छह से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां दस, इसको इधर लाओ तो नाइन एम स्क्वायर प्लस छत्तीस एम और माइनस चौवालीस इक्वल टू जीरो, ये बन रहा है बच्चों, है ना, ये बन रहा है। इसी के roots m one m two है। तो एक्यूट एंगल निकालोगे तो tan थीटा इक्वल टू क्या लिखोगे, मॉड ऑफ, है ना, m one minus m two. तो m one minus m two तो नहीं पता है, है ना, m one plus m two पता है, माइनस चार आ रहा है शायद, है ना, सब सही अगर है तो मेरे ख्याल से ठीक ही होगा। और एम वन एम टू भी आ रहा है कितना, माइनस चौवालीस बटा नौ, ऐसा कुछ आ रहा है। तो यानी यहाँ आएगा रूट अंडर, है ना, m one minus m two तो नहीं पता, तो या डिफरेंस ऑफ रूट निकालना पड़ेगा। तो m one plus m two का whole square that is sixteen minus four m one m two होगा ना, तो प्लस चार गुने चौवालीस बटा नौ, चेक कर लेना है ना। और नीचे आएगा one minus one plus m one m two, तो one minus forty four by nine. तो कुछ ऐसी वैल्यू आ रही है क्या भाई साहब, नीचे मॉड है तो प्लस ही हो जाएगा ना, चौवालीस में से नौ घटाओ पैंतीस, पैंतीस है क्या नीचे, हाँ दिख तो रहा है कुछ, और ऊपर ऊपर देखना है ना, अच्छा पैंतीस बटा नौ, सॉरी नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा ना। और यहाँ सोलह नौ एक सौ चौवालीस और प्लस बोलो चार चौके सोलह के छह हासिल एक, चार चौके सोलह एक सत्रह और होल अपॉन नाइन, है ना। स्क्वायर रूट के बाहर ये थ्री आएगा, है ना। तो मुझे लग रहा है देखो बच्चों टेन थीटा मैं अब यहाँ फाइनली लिख रहा हूँ, मॉडुलस हटा के पॉजिटिव लिया हमने, तो नाइन ऊपर जाएगा और नीचे आएगा पैंतीस और एक थ्री भी आएगा, है ना, स्क्वायर रूट के बाहर। और ये जोड़ोगे तो एक सौ चवालीस छः पचास दो सौ बीस, तीन सौ बीस टाइप का आ रहा है रूट अंडर में, पता नहीं सही है। तो ये तीन तो कट रहा है भाई, तो ऐसा कुछ तो आ नहीं रहा है, है ना। अच्छा इसमें से अगर हम कितना बाहर निकाल लें तो या तो मैं इसको एक बार और थोड़ा सा लिख लेता हूँ, थ्री अपॉन थर्टी फाइव और इंटू सोलह गुने, अच्छा निकल रहा है क्या यार, सॉरी फालतू में टाइम वेस्ट कर लिया मैंने। और ये शायद टू रूट फाइव आ रहा है, चौबीस अपॉन सेवन रूट फाइव, सही है यार, फालतू में टाइम। तो मेरे ख्याल से this answer is going to be B Bombay, है ना, this answer is going to be B Bombay. देख लो मेरे ख्याल से बिल्कुल बिल्कुल सही था यार, <laughs> फालतू में बहुत ज्यादा सोच रहा था। If the length of the latus rectum of this ellipse is four, है ना, ये एलिप्स देखना पड़ेगा ना, कन्वर्ट करना पड़ेगा मुझे लग रहा है। आ, यहाँ से x square plus two x लो तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इन दोनों से फोर कॉमन लो तो four into y square plus two y, मतलब वाई प्लस वन का whole square and that is equal to lambda. But ध्यान रखिएगा यहाँ पे खोलिएगा ना तो x square plus two x plus one मिलेगा, तो यानी हमने प्लस वन इधर ऐड करना है। इधर लिखिएगा तो four y square plus eight y और प्लस फोर और आएगा तो ये आएगा, यानी हम लोग बोल सकते हैं कि ये एलिप्स कुछ ऐसा है। और इधर आएगा y प्लस वन का whole square upon lambda plus five upon four and that is equal to one, ये देख लीजिएगा। और इसका लेटस रेक्टम लिखिएगा तो टू बी स्क्वायर, तो टू बी स्क्वायर में तो lambda plus five upon four और ए, तो ए इसका रूट अंडर में आएगा एंड that is four, तो दो दूनी चार और root lambda plus five equal to eight, तो lambda plus five is sixty four, तो lambda is I think fifty nine, है ना, फिफ्टी नाइन, ठीक है भाई। एल क्या है? L is the length of the major axis, तो L is I think guys ये ए स्क्वायर है ना, तो two root lambda plus five है, तो ये चौसठ का स्क्वायर रूट आठ दूनी सोलह, तो फिफ्टी नाइन और six, sixty five दस seventy seventy five is the seventy five, तो I think the answer must be seventy five, yes हो गया, यस। तो दैट्स ग्रेट। <laughs> मेरे ख्याल से आज हमने इसको थोड़ा फास्ट किया और मेरे ख्याल से करीब करीब हमने है ना, 19 सवाल के आसपास किया है ना, 19 सवाल के आसपास किया है। और देख सकते हैं कि Ellipse का मतलब, इसका मतलब JEE Main जो है इजी लेवल क्वेश्चन ही पूछ रहे हैं। तो अगर आप बिल्कुल अच्छी तरीके से बेसिक बढ़िया से तैयार करके ले जाइए तो बिल्कुल नंबर उठने ही उठने हैं, है ना। और इसको बढ़िया से कर लीजिएगा, अगर कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बिल्कुल लिख कर बतला दीजिएगा। Thank you very much. अगर वीडियो पसंद आया तो जरूर शेयर कर लीजिएगा। Thank you, bye bye, take care, see all, good night, good night.